13.3.5 गोली लेंस द्वारा प्रतिविम बनना क्रिया कलाब 5 एक उत्तल लें और उसकी फोकस दूरी ग्याद करें अथवा ऐसा लें जिसकी फोकस दूरी आपको ग्याद हो अब V-Stand की साहता से लेंस को एक स्केल के पास सेट करें ऐसा आपने क्रिया कलाब 4 में दरपन के लिए भी किया था लेंस के दोनों और F को चौक से निशान लगाकर F1 और F2 अंकित करें इसी प्रकार 2F1 वर 2F2 भी अंकित करें एक जलती हुई मुम्बत्ती को वाई और 2F1 से काफी दूर रखिए लेंस के विपरीत दिशा में रखे परदे पर इसका इसपष्ट वर्थ तिक्ष्न प्रतिविम प्राप्त करें प्रतिविम की प्रकृती, इस्थिती तथा आपेक्षिक साइस नोट करें इसी प्रकार अब मुम्बत्ती को साइनी में दी हुई अन्य इस्थितियों पर रख कर अपने अवलोकनों को साइनी में भरें साइनी 3 13.3.6 वस्तु की विबिन इस्थितियों के लिए गोली लेंसों द्वारा बने प्रतिविम के किरनारेक अ उत्तल लेंस के किरनारेक साइनी 3 के अनुसार उत्तल लेंस से बने प्रतिविम के किरनारेक चित्र 19 में दिये गए हैं पहला जब वस्तु अनंत पर हो दूसरा 2F1 के पीछे हो तीसरा 2F1 पर हो चौथा 2F1 वह F1 के बीच हो पाचवा F1 पर हो चटवा F1 तथा प्रकाशिक केंडर O के बीच हो जब हम वस्तु को फोकस बिंदू वह प्रकाशिक बिंदू के बीच रखते हैं तो हमें एक आभासी सीधा वह आवर्धित प्रतिविम प्राप्त होता है या लेंज के उसी ओर बनता प्रतीत होता है जिस ओर वस्तु रखी गई हो उत्तल लेंज के इस प्रकृति का उपयोग सरल सुक्ष्मिदर्शी बनाने के लिए किया जाता है जब वस्तु को लेंज से फोकस दूरी से कम दूरी पर रखा जाता है तब आवर्धित वस सीधा प्रतीविम प्राप्त होता है ब अवतल लेंज के किरणारेख इसी प्रकार अवतल लेंज के लिए मुख्य अक्षपर वस्तु को विभिन दूरीयों पर रख कर किरणारेख बनाएं आप पाएंगे कि अवतल लेंज में प्रतेक इस्थिती के लिए प्रतीविम वस्तु से छोटा, सीधा, आभासी वः फोकस बिंदू वः प्रकाशिक बिंदू के बीच ही प्राप्त होता है पहला जब वस्तु अनन्त पर हो दूसरा वस्तु अनन्त वः प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच किसी बिंदू पर हो आरेक के अनुसार अवतल लेंज द्वारा बन रहे प्रतीविम की इस्थिती, प्रकृती वः साइस को नीचे दी गई साड़नी चार में भरें साड़नी चार 13.3.7 लेंज से संबंधित विभिन राशियों में अंतर संबंध पूर्व की भाती इन राशियों को हम साड़नी में सूची बद्ध करके अध्यन करेंगे अचर राशियां पहला लेंज की फोकस दूरी F दूसरा लेंज की वकृता त्रिज्या 2F तीसरा वस्तु की लंबाई H चौथा लेंज की शम्ता P चर राशियां पहला वस्तु की लेंज से दूरी U दूसरा प्रतिबिम की लेंज से दूरी V तीसरा प्रतिबिम की लंबाई I चौथा लेंज की आवर्धन क्षम्ता M 13.3.8 गोली लेंस की फोकस दूरी F, दरपन से वस्तू की दूरी U व प्रतिबिम की दूरी V में सम्मंद लेंस का सूत्र जिस प्रकार हमने गोली दरपनों के लिए सूत्र के बारे में पढ़ा था उसी प्रकार गोली लेंसों के लिए भी लेंस सूत्र इस्थापित किया गया है यह सूत्र वस्तु की दूरी U, प्रतिबिम दूरी V तथा फोकस दूरी F के बीच संबंध प्रदेशित करता है लेंस सूत्र व्यक्त किया जाता है उप्रोक्त लेंस सूत्र व्यापक है तथा किसी भी गोली लेंस के लिए सभी इस्थितियों में मान्य है लेंसों से संबंधित प्रश्णों को हल करने के लिए लेंस सूत्र में आंकिक मान प्रतिस्थापित करते समय विभिन राशियों के उचित चिन्नों का ध्यान रखना चाहिए